Top 5 batsman watch out for Asia Cup 2022। तो गाइस आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, तो आज की वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो वीडियो को आप लोग पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि गाइस यहाँ पे वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो गाइस चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों अगर आप लोग घर बैठे पैसे कमाना चाहते हैं तो आप लोग डाउनलोड कीजिए KISMA। यहाँ पर आपको 200% का बोनस मिलेगा फर्स्ट डिपॉजिट। जैसे कि अगर आप लोग यहाँ पे 1K करते हो तो उसके बदले आप सभी को 3K guys मिलेगा। इसका KISMA सबसे ट्रस्टेड स्पोर्ट्स एक्सचेंज प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आपको नंबर और पासवर्ड डाल के ईजिली रजिस्टर कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत सारे टेबल गेम भी देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आप लाइव मैच प्रेडिक्शन करके भी पैसे कमा सकते हैं। यहाँ पर अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप लोग कस्टमर सपोर्ट पर आप लोग यहाँ पे हेल्प मांग सकते हैं। 24/7 कस्टमर सपोर्ट आप सभी को यहाँ पे अवेलेबल मिल जाता है। यहाँ पर आपको किसी भी टाइम डिपॉजिट और विड्रॉ कर सकते हैं। आपको बता दें यहाँ पे अभिषेक बच्चन, कार्तिक आर्यन, रणबीर कपूर, काली, उर्फी जावेद, समय, सौम्या टंडन, थोड़ा जैसा सेलिब्रिटी भी अच्छे खासी अर्निंग कर रहे हैं। तो गाइस सोच क्या रहे, जल्दी जाइए। तो गाइस सोच क्या रहे हैं, जल्दी जाइए और अच्छे से अर्निंग कीजिए।
तो गाइस हम बात करते हैं सबसे पहले खिलाड़ी के बारे में। सबसे पहले खिलाड़ी और सबसे मेन खिलाड़ी हमारे विराट रन मशीन कोहली। जी हाँ गाइस, यहाँ पे सबसे पहले हम लोग बात करेंगे विराट कोहली के बारे में। विराट कोहली की अगर हम लोग रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करें तो उस दर्जे का परफॉर्मेंस हम सभी को विराट कोहली से अभी तक यहाँ पे देखने को नहीं मिला है, जो हमें पहले विराट कोहली देखने को मिलते थे। लेकिन गाइस पे फिर यहाँ पे बीसीसीआई ने उनको एक ब्रेक दिया कि आप एक और ब्रेक लीजिए, आप फिर से थोड़ा सा तैयारी कीजिए, थोड़ा सा रेस्ट दीजिए अपने आप को और थोड़ा सा टाइम लेके आप कम बैक कीजिए। और उसके बाद गाइस पे बीसीसीआई ने एशिया कप के स्क्वाड में फिर से विराट कोहली को शामिल किया और सभी विराट के फैंस अब उम्मीद कर रहे हैं कि यहाँ पे विराट कोहली एशिया कप में अपना छाप छोड़ेंगे और पहले वाले विराट कोहली लौट कर आएंगे। सभी विराट के फैंस यही उम्मीद कर रहे हैं विराट कोहली से। तो गाइस आप लोगों का इस बारे में क्या ओपिनियन है, आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताइएगा। तो गाइस अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट खिलाड़ी के बारे में। नेक्स्ट जो खिलाड़ी निकल कर आ रहे हैं उनका नाम है सूर्य कुमार यादव। सूर्य कुमार यादव की बात करें तो गाइस पे रिसेंट सीरीज में गाइस पे उन्होंने काफी अच्छा परफॉर्म किया है इंडियन टीम के लिए। और गाइस पे अगर हम लोग आईपीएल की बात करें तो आईपीएल में भी इनका बल्ला काफी अच्छा बोला था। एंड उसके बाद गाइस पे इंडियन टीम में आए तो इंडियन टीम में भी गाइस पे सीरीज में भी इन्होंने काफी अच्छा परफॉर्म किया है। तो एशिया कप में गाइस पे सूर्य कुमार यादव का चलना भी बहुत ही ज्यादा जरूरी है टीम इंडिया के लिए। तो गाइस अब हम बात करते हैं केएल राहुल के बारे में। केएल राहुल का इस पे तीसरे खिलाड़ी जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, rohit sharma के साथ आप सभी को ओपनिंग करते नजर आ सकते हैं केएल राहुल। तो गाइस पे केएल राहुल की बात करें तो गाइस पे रिसेंटली गाइस इनको इंजरी हुआ, साथ में गाइस पे कोविड-19 इनको हुआ एंड उसके बाद गाइस पे फिर से अपने आप को उन्होंने काम किया एंड लेकिन फिर गाइस वो रिकवर रिकवर होने के बाद गाइस पे अब यहाँ पे एशिया कप में आप सभी को नजर आने वाले हैं हमारे KL Rahul के, और एशिया कप में हम सभी को नजर आने वाले हैं KL Rahul. तो हम लोग उम्मीद करेंगे कि KL Rahul जिस तरीके से गाइस यहाँ पे IPL में परफॉर्म किए थे उसी तरीके से गाइस यहाँ पे उससे भी अच्छा परफॉर्म करेंगे Asia Cup 2022 में। तो गाइस अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट खिलाड़ी के बारे में। नेक्स्ट जो गाइस पे खिलाड़ी निकल कर आ रहे हैं उनका नाम है ऋषभ पंत। ऋषभ पंत की बात करें तो गाइस पे रिसेंटली गाइस इन्होंने भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, लेकिन इसके ऊपर अभी भी सवाल है कि यहाँ पे दो विकेट कीपर यहाँ पे इंडियन टीम ने गाइस यहाँ पे पिक किए हैं, जहाँ पे एक नाम आता है दिनेश कार्तिक का। दिनेश कार्तिक भी काफ़ी अच्छा फिनिश कर रहे हैं टीम इंडिया के लिए। और उसके बाद गाइस यहाँ पे नाम आता है ऋषभ पंत का। ऋषभ पंत का भी नाम यहाँ पे शामिल होता है। और ऋषभ पंत दिनेश कार्तिक में से कौन सा खिलाड़ी खेलेगा इसके ऊपर अभी भी क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। बट गाइस इस बार में आपका क्या ओपिनियन है, आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जाके अपना अपना ओपिनियन जरूर बताइएगा। वैसे परफॉर्मेंस की बात करें तो गाइस पे दोनों के दोनों खिलाड़ी ने अच्छा परफॉर्म किया है। ऋषभ पंत की बात करें तो ऋषभ पंत ने भी अच्छा परफॉर्म किया है। दिनेश कार्तिक की बात करें तो दिनेश कार्तिक ने भी गाइस पे टीम इंडिया के लिए अच्छा फिनिश किया है। तो गाइस अब हम बात करते हैं नेक्स्ट खिलाड़ी के बारे में। नेक्स्ट गाइस पे खिलाड़ी निकल कर आ रहे उनका नाम है दीपक हुडा। दीपक हुडा की बात करें तो गाइस पे IPL से सीधा उनका सिलेक्शन हुआ टीम इंडिया में, एंड टीम इंडिया में जैसे उनका सिलेक्शन हुआ उसके बाद गाइस पे आयरलैंड में जाके उन्होंने शतक मारा, एंड उसके बाद गाइस पे सीरीज में भी हम सभी को काफी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला, एंड उसके बाद गाइस इनका सिलेक्शन हुआ Asia Cup 2022 में। Asia Cup 2022 के स्क्वाड में इनको शामिल किया गया और गाइस पे अब ये भी एक इंपॉर्टेंट खिलाड़ी बन चुके हैं टीम इंडिया के लिए, क्योंकि मिडिल ऑर्डर में गाइस आप सभी को बल्लेबाजी करते हुए नजर आने वाले हैं दीपक हुडा। तो हम लोग उम्मीद करेंगे कि दीपक हुडा गाइस सब अच्छे परफॉर्म करेंगे टीम इंडिया के लिए और इनका परफॉर्मेंस और इनका चलना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है टीम इंडिया के लिए। सारे के सारे खिलाड़ी गाइस आप सभी को चलते हुए नजर आ सकते हैं एशिया कप में, क्योंकि सबसे पहले हम लोग बात करेंगे विराट कोहली के ही बारे में, क्योंकि विराट कोहली का चलना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए हम लोगों ने विराट कोहली को नंबर 1 पे रखा है। तो गाइस यहाँ पे आपका इस पर में क्या ओपिनियन है आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताइएगा। एंड गाइस अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।